दोस्तो आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत है डेली करेंटरफेर क्वीज में आजम देखने वाले हैं 6 दिसंबर की करेंटरफेर को जो कि सभी प्रिक्साओं के लिए मैत पून रहेगी डेली करेंटरफेर क्वीज में मैं आपको डेली 10 मिनिट में 20 करेंटरफेर के कोशन आंसर को कवर कराता हूँ जो कि पूरे दिन की करेंटरफेर होती है अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना नीचे रेड कल का बटन दिख रहा होगा बेल आइकन को भी ओन रखिए ताकि आगया आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें दोस्तो 6000 के कोशन आंसर की पीडियाप आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक है उसके साथ में 1000 के कोशन आंसर फ्री में मिलेंगे आपको अगर आप हमसे वोटसप पे कोंटेक्ट कर लेते हैं यानि कि टोटल 7000 के कोशन आंसर आपको मिल जाते हैं और ये कितने में मिलेंगे 150 रुपीज में और इसमें आपको complete GK मिल जाएगा science, current affair और computer मिल जाने वाला है और कोई भी doubt होता है WhatsApp में message करिए या फिर हमारी website पे visit कर लिजे दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले कल की वीडियो से मैं question पूछूँगा जिसका answer सभी को comment box में बताना है question है हाल ही में 2022 में major ध्यानचंद खेल रतन पुरुषकार प्राप्त करने के लिए किसे चुना गया है तो इसका answer आप लोग comment box में बताएगा यह मैंने कल की वीडियो में आपको question cover करा था शुरू करते हैं आज की current affair को और पहला question आपकी screen पर है हाल ही में किस antrix agency ने प्रत्वी जैसे एक नए गरह की खोज की है तो पहले question का दोस्तो right answer हो जाएगा यह खोज की है दोस्तो ना साने यानि कि A right answer हैगा question number one का correct answer दूसरा question आता है हाल ही में किस राज्य ने दर्मांतरन विरोधी विदयक को सक्त बनाने के लिए विदयक पारित किया है तो दूसरे question का दोस्तो right answer हैगा उत्राखणने यानि कि B right answer हैगा question number two का correct answer तीसरा question आता है हाल ही में कोयला मंतराले ने कहा निवेशक सम्मेलन आयोजित किया है दोस्तो निवेशक सम्मेलन आयोजित किया गया है कहां पर तो तीसरे question का right answer हो जाएगा option C मुंबई में तो यह आपको याद अखना है question number four आता है हाल ही में एक इकरत संचार और आउट्रीच कारेकरम कहा आयजित हुआ है और दीखे अगर आपको अमारा concept पसंद आता है दोस्तो पढ़ाने का 10 मिनट में complete current affair तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक किया करें और अपने दोस्तों के साथ में भाई बैंच जो भी competitive exam की त्यारी करते हैं उन तक भी इस वीडियो को जरूर सेयर कर दिया करें और जितने भी study related group हैं उन हर एक group में भी इस वीडियो को सेयर कर दिया करें तो question number four का दोस्तो right answer हेगा option is infant तो यह आपको याद अखना है question number five आता है दोस्तों हाल ही में कहां पहली structure audit नीती को लागू किया गया है दोस्तों पाचवे question करेंट answer रहेगा option भी उत्तर परदेश तो यह आपको याद अखना है question number five के बारे में question number six आता है हाल ही में रहने के लिए विस्व का सबसे महंगा सहर कौन सा घोसित हुआ है दोस्तों विस्व का सबसे महंगा सहर कौन सा घोसित हुआ है टाइगर कर देखे कि आप इस question का अंसर सही कर पा रहेंगा चटे question का rate answer हो जेगा नियोर्क यानि कि C rate answer हेगा question number 6 का correct answer question number 7 आता है हाल ही में किसने project G.I.B. शुरू करने का प्रस्ताव रखा है तो G.I.B. प्रोजेक्ट शुरू करने का प्रस्ताव दोस्तों किसने रखा है साथवे question का rate answer हेगा सुप्रीम कोट ने यानि कि B.Rate answer हेगा question number 7 का question number 8 आता है दोस्तों दोस्तों इस question को very very important mark कर लेना क्योंकि इस प्रकार के questions exam में जरूर देखने को मिल जाते है आठवे question का rate answer हेगा Google के CEO और Google के CEO दोस्तों कौन है फटा फट आप इनकी यहाँ पर फोटो देख सकते है comment box में answer बता दीजे 9 कोशन आता है हाल ही में राष्टिय जै विवित्ता आयोक का अध्यक्स किसे न्यूक्स किया गया है तो 9 कोशन का rate answer क्या रहेगा sorry तो 9 कोशन का दोस्तों rate answer हेगा बिल्कुल C अचलिंदर ready यानि की option C rate answer हो जाएगा कोशन बर 9 का आप इनको यहाँ पर फोटो में भी देख सकते है दोस्तों अगला कोशन आता है हाल ही में किस बैंक ने वेस्विक बैंकिंग सिखर सम्मिलन में भारत खंड के लिए बैंकर्स बैंक ओब दा इयर पुरुसकार दुजर बाइस जीता है वेरी वेरी इंपोर्टेंट माग कर लेना और बैंकिंग वाले स्टुडेंट तो खास कर तो 10 वे कोशन का दोस्तों रइट आंसर एगा केंडरा बैंक ने यानि कि B रैट आंसर एगा कोशन नमबर 10 का सही उतर कोशन नमबर 11 आता है हाल ही में किस राज्य सरकार ने विकलांग व्यक्तियों की मासिक पेंशन को बढ़ाने का फैसला किया है तो ग्यारवे कोशन का राइटांसर क्या रहेगा दोस्तों बिल्कुल ये फैसला दोस्तों लिया है तमिलनाडू राज्य सरकार ने यानि कि इस question का right answer C हो जाएगा यह आपको याद अखना है 12 question आता है किस bank ने सहरी सहकारी bank के लिए चार इस्थरिये नियामक मादंडो को लागू किया है 12 question का दोस्तो right answer है भारती रिजर्ब बैंक ठीक है RBI नहीं आनि कि option A right answer है question number 12 का correct answer question number 13 आता है मद्य पर्देश के वर्तमान मुख्य सचीव कोन है जिने हाल ही में विस्तार मिला है तो दोस्तों मद्य पर्देश के वर्तमान में मुख्य सचीव कोन है 13 का right answer है option C इकबाल S base यानि कि option C right answer हो जाएगा question number 13 का आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं अगला question दोस्तों आता है question number 14 विस्व मर्दा दिवस और अंतराष्ट्य सव्वे सेवक दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों question number 14 का right answer है option B 5 December को तो यह आपको याद अखने हैं दोस्तों अगला question आता है question number 15 सवास्त सेवा वितरन के लिए पहले drone station का उधगाटन कहा किया जाएगा पंदरबा question का right answer क्या रहेगा इस question का दोस्तों right answer हैगा सवास्त सेवा वितरन के लिए पहले drone station का उधगाटन दोस्तों मेगालिय में किया जाएगा यानि कि option A right answer हैगा question number 15 का question number 16 आता है दोस्तों नियूर्क फिल्म क्रिटिक्स संकलन अवार्ड 2022 में सबस्रेस्ट निर्देशक का पुरुषकार किसने जीता तो कोशन नमबर 16 का राइट आंसर क्या रहेगा भई ये जीता है दोस्तो एस एस राजमोली ने आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं और ओप्शन ए राइट आंसर नियूक्त किया है तो 17 का दोस्तो राइट आंसर क्या रहेगा बिल्कुल दोस्तो नाइज के नए ब्राइन अबसेडर बने हैं विराट कोली यानि कि ए राइट आंसर रहेगा कोशन नमबर 17 का ये भी इंपोर्टेंट कोशन है अठारवा कोशन है वैस्विक विमान सुरक् रैंकिंग में भारत का इस्थान क्या रहा है तो अठारवे कोशन का रहेगा 48 वे इस्थान पर यानि कि बी रहेट आंसर रहेगा कोशन नमबर 18 का ये आपको याद रखना है कोशन नमबर 19 आता है कि इंद्र सरकार द्वराजारी सवच वायू सर्विक्षन रिपोर्ट 2022 मे सिर्ष पर कौन सा सहर रहा है तो 19 वे कोशन का दोस्तो रहेगा जल्दी से बताईए बिल्कुल ये रहा है दोस्तो लखनाओ यानि की ऑप्षन ए रहेगा कोशन नमबर 19 का कोशन नमबर 20 आता है भारतिये नो सेना ने किस वर्स तक आत्म निर्वर बनने का लख से रखा है तो देखें 20 वा कोशन भी काफ़े important कोशन है मार्क कर लेना दोस्तो ये कहीं आगे आने वाले कहीं सालों तक ये कोशन पूछा जाएगा 20 वे कोशन का write आंसर हैगा option C 2047 तक तो ये भी आपको याद अखना है ये तो थे हमारे 20 करेंट फिर के कोशन आंसर अभी बात करते है दोस्तो होमवर के कोशन के बारे में साथ ही साथ कोशन ओप दे के बारे में और जो कल का हमारा होमवर का कोशन था उसके आंसर के बारे में तो आज का हमारा होमवर का कोशन है हाल ही में EU, G7 और Australia ने मिलकर किस देश के लिए तेल निर्यात पर price cap लगाया है तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बोक्स में बताईएगा और इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं आपको कल की वीडियो में बता दूँगा आज का हमारा question of the day है दोस्तो गायतरी मंतर किस पुस्तक से लिया गया है इसके लिए मैं आपको 5 सेकिंड का समय देता हूँ और इस question का answer comment box में बता दीजेगा तो मैं आसा करता हूँ कि आप लोग ने इस question का answer comment box में बता दिया होगा इस question का जो correct answer हैगा वो रहेगा दूस्तो रिगवेद तो गायतरी मंतर किस पुस्तक से लिया गया है दूस्तो रिगवेद से तो यह आप याद रखेगा ठीक है और जो हमारा कल का homework का question था वे था दूस्तो हाल ही में विक्रम गोकले का निदन हुआ है वे कौन थे दोस्तो यह एक अभिनेता थे यानि कि इस question का right answer आपका D हो जाएगा यह हमारा कल का homework का question था यह वीडियो आपको कैसी लगी फटा-फट एक छोटा सा feedback comment books में जरू बतेगा वीडियो पसंद आई है like करिए share करिए अपने दोस्तों के साथ में groups में चैनल पर नए है तो चैन question answers की पीडियाप आपको हमारे WhatsApp नंबर में मिल जाएगी जब आप payment कर देते हैं तो इसकी इंसोट भेज देते हैं तब आपको यह पीडियाप मिल जाती है तो तब जाके आपके साथ जार question answers होते हैं और इसके लिए आपको हमें WhatsApp पे message जरू करना होता है इसमें complete history है यानि कि नीचे description box में मिल जाता है या फिर directly आप हमारी website पे विजिट कर सकते हैं onlytopstudy.com पे यहां से भी आप यह PDF डाउनलोड कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स क्लास में thank you so much bye bye everyone and take care ख्या लख अबना